आज फिर आप सभी के लिए एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हो चुके हैं। दोस्तों 10 मई 2023 की ब्रेकिंग न्यूज़ आपके सामने हाजिर है। आपको बता दें कि सरकार ने हाल ही में महिलाओं के लिए एक नई योजना शुरू की है, जिसका लाभ महिलाओं को हर महीने पंद्रह सौ रुपये दिया जाएगा। जी हां, अगर आपके परिवार में महिलाएं हैं और आप लाभ लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। यह लाभ सरकार की तरफ से हर महीने मिलने वाला है। नई योजना क्या है उसका नाम भी आपको बताएंगे, उसके बारे में आपको जानकारी देंगे और साथ ही आप किस प्रकार से आवेदन कर सकते हैं उसके बारे में भी हम आपको डिटेल वाइज जानकारी देने जा रहे हैं। बस आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। राज्य सरकार द्वारा वैसे तो महिलाओं के लिए बहुत सारी कल्याणकारी योजनाएं चलाई गई हैं, आप भी उन योजनाओं में से किसी न किसी योजना का लाभ ले रहे होंगे जिनसे महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाया जा सके। लेकिन सरकार की तरफ से हाल ही में एक और नई योजना शुरू की गई है जिसमें महिलाओं को हर महीने पंद्रह सौ रुपये मिलने वाले हैं। जो महिलाएं इस योजना के लिए पात्रता रखती हैं वह ऑनलाइन माध्यम से रजिस्ट्रेशन कर सकती हैं, आवेदन कर सकती हैं और हर महीने सरकार की तरफ से मिलने वाले पंद्रह सौ रुपये को भी प्राप्त कर सकती हैं। अब यह लाभ किन महिलाओं को मिलेगा उसके बारे में भी हम आपको जानकारी दे देते हैं और किस प्रकार से आप आवेदन कर पाएंगे उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। आवेदन कब से शुरू होंगे उसके बारे में भी जानकारी दी जाएगी। आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए। ये दोस्तों, हर राज्य सरकार द्वारा अपने राज्य अनुसार अलग-अलग तरह से कई प्रकार की योजनाएं शुरू की गई हैं। इस योजना की शुरुआत 9 मई 2023 यानी कि कल ही इस योजना की शुरुआत की गई है। आपको बता दें कि इस योजना में उम्र की भी कोई सीमा निर्धारित नहीं की गई है। आपकी जो भी उम्र है आप इसके लिए आवेदन कर सकती हैं और हर महीने पंद्रह सौ रुपये प्राप्त कर सकती हैं, चाहे आपकी उम्र 18 साल हो या फिर आपकी उम्र 80 साल हो, आप इसमें आसानी से लाभ प्राप्त कर पाएंगी। अब दोस्तों, यह लाभ किस प्रकार से महिलाओं को मिलेगा उसके बारे में भी हम आपको जानकारी दे दें। देखिए, आपको बता दें कि हाल ही में सरकार की तरफ से नारी सम्मान योजना की शुरुआत की गई है। जी हाँ, यह एक नई योजना है जिसका नाम है नारी सम्मान योजना, जिसमें महिलाओं को हर महीने पंद्रह सौ रुपये देने की घोषणा की गई है। कमलनाथ ने बयान जारी करते हुए कहा है कि नारी सम्मान योजना को 9 मई 2023 से लागू किया जा रहा है, यानी कि 9 मई 2023 से इसको लागू कर दिया गया है, जिसमें महिलाओं को दोस्तों यहाँ पर ज़बरदस्त लाभ मिलने वाला है।
1500 रुपये महिलाओं को इसमें हर महीने मिलेंगे और पाँच सौ रुपये का एलपीजी गैस सिलेंडर भी दिया जाएगा। या किन महिलाओं को मिलेगा एलपीजी सिलेंडर, वो दोस्तों हम आपको बताएँगे, तो हमारे साथ अंत तक बने रहेगा। देखिए, इसके लिए फार्म भरे जाएँगे और कमलनाथ ने कहा है कि उनके कार्यकर्ता जगह-जगह पर जाकर फार्म भरेंगे, यानी कि इसके लिए आप शिविर कह सकते हैं कि शिविर लगाए जाएँगे, जगह-जगह जाकर यह महिलाओं के लिए फार्म अप्लाई किए जाएँगे, महिलाओं के लिए यह फार्म भरे जाएँगे। वहीं दोस्तों आपको बता दें कि कमलनाथ का दावा है कि जगह उनकी सरकार बनेगी, यानी कि जहां उनकी सरकार बनेगी तो उनका पास ये फार्म दर्ज रहेंगे। यानी कि बताया गया है कि कमलनाथ की यहाँ पर सरकार बनते ही यह फॉर्म अप्लाई करना शुरू कर दिए जाएंगे। कांग्रेस इस योजना को ज़्यादा से ज़्यादा महिलाओं तक पहुंचाने की कोशिश करेगी। यानी कि यहाँ पर दावा किया गया है कि कमलनाथ की सरकार यानी कि कांग्रेस की सरकार अगर आती है तो महिलाओं के पास यह फॉर्म दर्ज किए जाएंगे, महिलाओं तक यह फॉर्म पहुंचाए जाएंगे, जिसका लाभ महिलाओं को दिया जाएगा। महिलाओं को यह फॉर्म भरने के लिए दिए जाएंगे, जिससे कि महिलाएं फॉर्म भरेंगी और महिलाओं को लाभ भी मिल पाएगा। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ 9 मई को छिंदवाड़ा जिले में, छिंदवाड़ा जिले के प्रासिया, प्रासिया से लॉन्च कर दिया गया है। इसके साथ ही महिलाओं को योजना का लाभ देने के लिए जल्द ही रजिस्ट्रेशन भी शुरू किए जाएंगे, जिसमें महिलाओं को लाभ मिल पाएगा। यह रजिस्ट्रेशन आप दोस्तों किसी भी जनसेवा केंद्र पर जाकर करा सकेंगे। हालांकि अभी आवेदन शुरू नहीं हुए हैं और साथ ही बताया गया है कि जो यहाँ पर कर्मचारी हैं वह भी जगह जगह शिविर लगाएंगे और महिलाओं का जो फॉर्म है वह अप्लाई करेंगे। आई होप आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। यह योजना लॉन्च कर दी गई है, हालांकि अभी इसके लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू नहीं की गई है। यदि आपका कोई भी सवाल है तो आप सवाल कर सकते हैं, आप सभी सवालों का जवाब दिया जाएगा। यह जो जानकारी हम आपको दे रहे हैं यह मध्य प्रदेश राज्य की है। अगर आपका कोई दूसरा राज्य है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर बता सकते हैं, ताकि हम आपके राज्य की जानकारी भी दे सकें कि आपके राज्य में सरकार की तरफ से कौन सी योजना को शुरू किया गया है और कब आपको लाभ मिलने वाला है। आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।